Bollywood के चहेते सुपरस्टार salman khan अंठावन साल के हो गए हैं। salman khan अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है। पूरा एक लंबा अरसा उन्होंने Bollywood में गुजारा और वो भी पूरी दबंगई के साथ। जी हाँ, बॉक्स ऑफिस के दबंग कहे जाते हैं salman khan. भले ही साल 2023 में salman khan की फिल्म टाइगर 3 बहुत अच्छा कमाई नहीं कर पाई, 300 करोड़ में फिल्म बनी थी और इस फिल्म ने दो सौ सत्तासी करोड़ तक का कलेक्शन किया और कहीं ना कहीं इससे salman khan के करियर पर इस फिल्म को कह सकते हैं कि असर नहीं पड़ा। साल 2010 से लेकर के साल 2017 तक salman khan Hindi film industry के नंबर वन स्टार रहे। उसके बाद से उनकी बहुत ज्यादा फिल्में हिट नहीं हुई, कोई ऐसी फिल्म उन्होंने नहीं दी जिसने बॉक्स ऑफिस पर बहुत अच्छा कलेक्शन किया। लेकिन आज भी Bollywood में रिकॉर्ड्स के मामले में सुल्तान तो सलमान ही खान है। सबसे पहला रिकॉर्ड ये है उनका कि उन्होंने 17 ऐसी फिल्में दी हैं जिसने 100 करोड़ क्लब में जगह बनाई है। salman khan ने 17 ऐसी फिल्मों में काम किया है जिसने 100 करोड़ से ज्यादा की कमाई की। इस साल उनकी फिल्म टाइगर 3 आई, इससे पहले 16 फिल्मों के साथ वो नंबर वन पे थे और तब उनकी साथ ये सीट जो है अक्षय कुमार शेयर करते थे। लेकिन अब अक्षय कुमार उनसे पीछे हो गए हैं। अक्षय कुमार की 16 फिल्में 100 करोड़ क्लब में है तो salman khan की 17 फिल्में 100 करोड़ क्लब में है। इस साल salman khan की फिल्म दो फिल्में आई, किसी का भाई किसी का जान, दूसरी तरफ उनकी फिल्म आई टाइगर 3। किसी का भाई किसी की जान की बहुत ज्यादा जो है बुराई हुई, अच्छी फिल्म नहीं थी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन फिर भी इस फिल्म ने 100 करोड़ से ज्यादा की कमाई की। दूसरी तरफ उनकी फिल्म आई, अ, टाइगर 3, जो कि दिवाली के मौके पर दिवाली के दिन रिलीज हुई और दिवाली के दिन रिलीज होने की वजह से फिल्म को नुकसान भी हुआ, उस तरह से ओपनिंग नहीं हो पाई और बाद में फिल्म की जो कहानी है वही इस फिल्म के लिए विलन बन गई। salman khan की इस फिल्म को उतना पसंद नहीं किया गया, लेकिन जिस तरह से फिल्म बनी थी उस हिसाब से भी salman khan की इस फिल्म को जो है अच्छी खासी कमाई, दो सौ सत्तासी करोड़ जो है एक बड़ा आंकड़ा है Bollywood में। लेकिन इस फिल्म की लागत बहुत थी, इसलिए फिल्म मेकर्स को मुनाफा नहीं हुआ। 2023 में बहुत सारी फिल्में 500 करोड़ क्लब में गई, Bollywood ने 500 करोड़ क्लब में एंट्री ली। इससे पहले बाहुबली 2 500 करोड़ की में जाने वाली फिल्म थी, लेकिन Bollywood ने पहली बार 500 करोड़ क्लब में जगह बनाई, रिकॉर्ड्स बनाए। 600 करोड़ क्लब का रिकॉर्ड जो है shahrukh khan ने बनाया, लेकिन इस 500 करोड़ क्लब में salman khan नहीं पहुंच पाए और इससे कहीं ना कहीं उनकी इमेज को धक्का लगा। लोग बोलने लगे कि क्या salman khan का जादू खत्म हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। salman khan को इंतजार है कुछ अच्छी फिल्मों का। चलिए आपको एक और रिकॉर्ड बताते हैं salman khan का। भारतीय इतिहास में सबसे ज्यादा दर्शक बटोरने वाली फिल्म कौन सी है, तो वो है हम आपके हैं कौन। इस फिल्म को देखने के लिए 7.5 करोड़ दर्शक सिनेमा हॉल में पहुंचे थे और salman khan की फिल्म हम आपके हैं कौन इंडियन सिनेमा की सबसे बड़ी फिल्म है। अगर इन्फ्लेशन के हिसाब से देखें तो इस फिल्म के जितने टिकट्स बिके साल उन्नीस सौ चौरानवे में ये फिल्म आई थी और आज के हिसाब से अगर आप इसके टिकट्स के रेट देखें तो ये फिल्म अब Bollywood में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। लेकिन ये कह सकते हैं कि अभी जवान, पठान जैसी फिल्में आई, इन फिल्मों के टिकट्स बहुत महंगे थे और ऐसे में इन फिल्मों की कमाई जो है ज्यादा निकली। लेकिन अगर हम आपके हैं कौन के कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने बहत्तर दशमलव चार सात करोड़ की कमाई की। ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म है और 6 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को ये फिल्म सिनेमा घरों में आई थी। इस फिल्म में salman khan और माधुरी का मैजिक इतना जबरदस्त था कि लोगों ने एक दो बार नहीं बल्कि कई बार जाकर इस फिल्म को सिनेमा हॉल में देखा। ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर के मामले में भी salman khan की Bollywood में तूती बोलती है। उनके खाते में तीन ऐसी फिल्में हैं जो कि ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हुई। ऐसी फिल्में जिन्होंने अपनी लागत से बहुत ज्यादा कमाई की और उसमें से जो है उनकी पहली फिल्म आती है मैंने प्यार किया। मैंने प्यार किया रिलीज हुई थी उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी को। ये फिल्म ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर है। इस फिल्म को आज भी लोग जो है टीवी पर देखते हैं। इस फिल्म में बहुत कमाल का काम किया था salman khan ने। ऐसा नहीं कि सिर्फ भाग्यश्री के भरोसे ये फिल्म चली थी, salman khan ने भी जबरदस्त काम किया और इसी फिल्म से वो पहली ही फिल्म से स्टार बन गए थे। इसके अलावा salman khan की 2015 में एक फिल्म आई थी बजरंगी भाईजान। बजरंगी भाईजान भी salman khan के करियर की ब्लॉकबस्टर फिल्म है। ईद के मौके पर फिल्म आई थी और इस फिल्म ने 320 करोड़ से ज्यादा की कमाई की थी। खुद salman khan ने इस फिल्म को बनाया था और ये फिल्म भी उनकी करियर की ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म है। ब्लॉकबस्टर फिल्मों की बात करें तो टाइगर जिंदा है जो कि 340 करोड़ तक की जिसकी कमाई है। साल 2017 में ये फिल्म आई थी। यही टाइगर 3 का प्रीक्वल कह सकते हैं। उस फिल्म ने 340 करोड़ तक की कमाई की थी और ये सलमान के करियर की सबसे बड़ी फिल्म है। सलमान की तीन फिल्में 300 करोड़ क्लब में है, जिसमें से एक है टाइगर जिंदा है जिसकी कमाई है 340 करोड़ के करीब। दूसरी फिल्म है बजरंगी भाईजान जिसकी कमाई है 320 करोड़। तीसरी फिल्म है सुल्तान जो कि 300 करोड़ तक की कमाई की थी। तो तीन फिल्में जो हैं उनकी 300 करोड़ क्लब में है। वहीं salman khan का एक और रिकॉर्ड है, उनकी सात फिल्में 200 करोड़ क्लब में गई हैं। जी हाँ, सात फिल्में देने वाले वो इकलौते स्टार हैं। इस मामले में उनसे अक्षय कुमार भी पीछे हैं, shahrukh khan भी पीछे हैं, aamir khan भी पीछे हैं, अजय देवगन भी पीछे हैं। तो सात 200 करोड़ वाली फिल्में देने वाले इकलौते स्टार हैं Bollywood में salman khan. तो ये भी उनका एक रिकॉर्ड है। तो चलिए इनकी 200 करोड़ वाली जो फिल्में हैं उनकी चर्चा कर लेते हैं। सात जो सात फिल्में हैं इनकी, उसमें से एक है टाइगर 3 जिसने 285 करोड़ से ज्यादा की कमाई की।
इसके अलावा भारत फिल्म जो है salman khan की, इसने 211 करोड़ की कमाई की और ये फिल्म आई थी 5 जून 2019 को। salman khan की फिल्म सुल्तान भी 200 करोड़ क्लब में है और इस फिल्म को सिनेमाघरों में रिलीज मतलब ये 6 जून 2016 को हुई थी। किक एक फिल्म आई थी 2014 में salman khan की, एक जबरदस्त हिट हुई थी, ब्लॉकबस्टर फिल्म है उनके करियर की। किक 25 जुलाई 2014 को आई थी। इस फिल्म ने 231 करोड़ का कलेक्शन किया था और ये एक उनके करियर की ब्लॉकबस्टर फिल्म है। हम साथ साथ हैं salman khan की आई थी दिवाली के मौके पर 5 नवंबर 1999 को और ये भी उनके करियर की ब्लॉकबस्टर फिल्म है। तो salman khan का आंकड़ा बहुत जबरदस्त रहा है। करण अर्जुन उनकी एक फिल्म आई थी 13 जनवरी 1995 को। इस फिल्म ने उस जमाने में की थी 25.29 करोड़ की कमाई और ये भी उनके करियर की ब्लॉकबस्टर फिल्म है। तो salman khan का दे कह सकते हैं कि रिकॉर्ड्स के मामले में वाकई salman khan Bollywood में सबसे ज्यादा आगे हैं। पिछले कुछ सालों से उनके खाते में बहुत अच्छी फिल्में नहीं आई हैं, लेकिन अब salman khan सोच समझकर फिल्में कर रहे हैं। करण जौहर के साथ उन्होंने एक फिल्म साइन की है द बुल। पहली बार वो करण जौहर के साथ एक फुल फ्लेज्ड फिल्म कर रहे हैं। उनकी फिल्मों में उन्होंने मेहमान कलाकार की भूमिका की है, लेकिन पहली बार द बुल नाम की एक फिल्म आ रही है, उसमें वो करण जौहर के साथ काम कर रहे हैं। अब salman khan सोच समझकर फिल्में करेंगे ताकि 2023 में जो उनका जलवा नहीं चला, 2024-25 में जो है salman khan फिर से अपना मैजिक जो है लोगों के दिलों पर चला सके। तो salman khan को हमारी तरफ से जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं।